हेलो मेरे प्यारे साथियों, आप सभी का 2025 का हिंदी का वायरल पेपर आप सभी को कराने वाले हैं। जितने भी छात्र कक्षा 10 के 2025 में board exam देने वाले हैं, उन सभी के लिए ये हिंदी का एक प्रकार का वायरल पेपर है। तो आप इसका संपूर्ण हल आप ज़रूर देखें। देखिए आपको क्या करना है कि एक आप पतली से नोट्स बना लीजिए, ठीक है, और उस पर हिंदी के जितने भी आपको पेपर कराएंगे उन सभी पेपरों के जितने भी क्वेश्चन हैं आप उन क्वेश्चनों को एक जगह लिखिए, जिससे आप बोर्ड के एग्ज़ाम जाने से पहले आप उन सभी क्वेश्चनों को क्या कर सकते हैं, कम से कम समय में रिवीजन करके जा सकते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो देखिए ये आपके सामने 2025 का एक प्रकार का वायरल पेपर जो हिंदी का है ये आप सभी को कराने वाले हैं। अब देखिए जब आपको बोर्ड के एग्जाम में इस प्रकार का पेपर मिलेगा तो यहाँ पे पेपर का सेट दिया रहता है कि कौन सा सेट है, तो ये आपका एच जी है। और यहाँ पे देखिए यहाँ पे कुछ इसके निर्देश दिए रहते हैं। यहाँ पे देखिए समय दिया रहेगा, आपको जो समय मिलेगा पेपर हल करने के लिए तीन घंटा पंद्रह मिनट का समय मिलेगा। जैसे निर्देश लिखा है एकदम सेम टू सेम यही निर्देश आपको देखने के लिए मिलेगा। तो इस निर्देश को आप ध्यान से एक बार देख लीजिए, जिससे बोर्ड के एग्जाम में आपको निर्देश के बारे में किसी से पूछने की आवश्यकता नहीं पड़ेगा। यहाँ पे पूर्णांक जो रहेगा पेपर का सत्तर नंबर का रहेगा। और यहाँ पे देखिए समान निर्देश देखते हैं। देखिए अब पहला निर्देश है कि सभी प्रश्न आपको करना अनिवार्य होता है और प्रश्न जो पत्र है आपका दो खंड, खंड अ और खंड ब में विभाजित होगा। खंड अ में बीस बहुविकल्पी प्रश्न रहेगा, जिसका उत्तर आपको ओ एम आर सीट पर देना रहता है। ये ओ एम आर जो सीट होता है आपके board exam में मिलेगा, ठीक है। इसमें आपको नीले पेन या काले बाल पॉइंट से ही आपको ओ एम आर सीट भरने के लिए रहता है। अब देखिए अगला निर्देश क्या है, खंड अ है। खंड अ जो है उस पर ओ एम आर सीट पर यदि आप एक बार उत्तर को भर देते हैं, उत्तर आप भरने के बाद ओ एम आर सीट को आप कभी भी इस पर काटना नहीं है, न इरेजर न वाइटनर का प्रयोग नहीं करना है। तो आपको मेन मेन पॉइंट बता रहे हैं कि क्या आपको बोर्ड के एग्जाम में ध्यान देना है। इसके साथ में देखिए प्रश्न के अंक उसके सम्मुख अंकित है, यानी कौन सा प्रश्न कितने नंबर का रहेगा उसके प्रश्न के सामने लिखा रहता है। खंड ब जो होता है उसमें पचास अंक के वर्णनात्मक प्रश्न लिखे रहेंगे और खंड ब के सभी प्रश्न एक साथ हल करना आपको जरूरी होता है, ठीक है। प्रथम प्रश्न पत्र से आरंभ कीजिए और अंतिम प्रश्न तक करते जाइए। जो प्रश्न न आता उस पर समय नष्ट न कीजिए। जो यहाँ पे निर्देश बताएं यही सेम टू सेम निर्देश आपको देखने के लिए मिलेगा। तो चलिए क्वेश्चन को देखते हैं।
देखिए आपका पहला प्रश्न जो स्टार्ट होता है जिसमें आपके बहुविकल्पी प्रश्न रहेंगे। बहुविकल्पी प्रश्न टोटल कितने होने वाले, 20 बहुविकल्पी प्रश्न रहेंगे। फिर इसके बाद आपको दीर्घ उत्तरीय प्रश्न भी सब आपको दिखाएंगे। यहाँ पे देखिए पहला प्रश्न जो है कि पंडित प्रताप नारायण मिश्र लेखक हैं। आपको बताना है कि जो पंडित प्रताप नारायण मिश्र हैं वो किसके लेखक हैं? द्विवेदी युग के हैं, भारतेंदु युग के हैं, शुक्ल युग के हैं या शुक्लोत्तर युग के हैं। यहाँ पे ध्यान दीजिएगा और इस प्रश्न को आप नोट कीजिएगा कॉपी पे ना। यही सब प्रश्न आपको बोर्ड के एग्जाम में सेम टू सेम देखने के लिए मिलेगा। तो इसको एक कॉपी बना लीजिए पतली से, उस पर नोट कीजिएगा। तो पंडित प्रताप नारायण जो मिश्र हैं तो किस युग के लेखक कहते हैं? ये है आपके भारतेंदु युग के। तो इसके प्रश्न का सही जवाब बी वाला ऑप्शन आपका क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा कि पंडित प्रताप नारायण मिश्र जो होते हैं भारतेंदु युग के लेखक हैं। चलिए अगले प्रश्न को देखते हैं। देखिए आपका अगला नंबर का प्रश्न है, गुनाहों का देवता रचना किस विधा की है? यानी कि आपको बताना है कि ये कहानी है, उपन्यास है, नाटक है या एकांकी है। तो देखिए यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, गुनाहों का देवता जो है एक प्रकार का उपन्यास है। तो इस प्रश्न का सही जवाब बी वाला ऑप्शन आपका क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। आप इस प्रश्न को भी नोट कर लीजिए अपने नोटबुक में। अगला प्रश्न देखिए तीसरा, हंस पत्रिका के संपादक थे, यानी हंस पत्रिका के संपादक कौन थे? ऑप्शन है आपका मुंशी प्रेमचंद्र जी, जयशंकर प्रसाद, निराला, महादेवी वर्मा। यदि यहाँ पे ध्यान दीजिएगा जो हंस पत्रिका आपका है ना फ्रेंड्स, तो हंस पत्रिका मुंशी प्रेमचंद्र द्वारा संपादित किया गया था। तो इसका सही जवाब क्या होगा, ए वाला ऑप्शन सही हो जाएगा कि हंस पत्रिका के जो संपादक हैं मुंशी प्रेमचंद्र जी हैं। ठीक है, अगला प्रश्न देखिए आपका, कलम का सिपाही की विधा है, यानी कलम का जो सिपाही है कौन सी विधा है? तो यहाँ बताना है कि कलम का जो सिपाही है संस्मरण है या रेखा चित्र है, जीवनी है या आत्मकथा है। ठीक है, तो कलम का सिपाही जो है एक प्रकार की जीवनी है। तो इस प्रश्न का सही जवाब क्या हो जाएगा, सी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। कलम का सिपाही क्या है आपका, जीवनी है। अगला प्रश्न चलिए यहाँ पे देखते हैं। देखिए अगला नंबर का प्रश्न आपका क्या है, लहरों के राजहंस के लेखक कौन है? यहाँ पे बताना है कि जो लहरों के राजहंस है इसके लेखक कौन है, यानी किसके द्वारा ये लिखा गया है? धर्मवीर भारती के द्वारा, मोहन राकेश के द्वारा, कमलेश्वर के द्वारा या राजेंद्र यादव के द्वारा। यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, लहरों के जो राजहंस है ये जो लिखा गया है मोहन राकेश के द्वारा लिखा गया है। तो लहरों के राजहंस के लेखक कौन है? मोहन राकेश जी हैं। तो इस प्रश्न का सही जवाब बी वाला ऑप्शन आपका क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा कि लहरों के राजहंस के लेखक मोहन राकेश हैं। चलिए अगले प्रश्न को देखते हैं।
देखिए आपका छठा नंबर का जो प्रश्न है, आचार्य रामचंद्र शुक्ल एक हैं, यानी आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी के बारे में बताना है कि एक कवि हैं, उपन्यासकारक हैं, आलोचक हैं या नाटककार थे। देखिए आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी हैं, एक उपन्यासकारक थे। इसको आचार्य रामचंद्र शुक्ल, शुक्ल जी मुख्य रूप से किस क्या थे, तो एक उपन्यासकारक थे। तो इस प्रश्न का सही जवाब क्या हो जाएगा, बी वाला ऑप्शन आपका क्या होगा, सही होगा। देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे आप इस प्रश्न का आंसर सही कर लीजिएगा। आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी एक क्या है, ये गलत है, बी वाला उपन्यासकारक नहीं, वो आचार्य रामचंद्र शुक्ल जो हैं एक कवि है। तो इस प्रश्न का सही आंसर आप ए वाला कीजिएगा, ठीक है। तो आचार्य रामचंद्र शुक्ल क्या है आपका, एक कवि है। तो इस प्रश्न का सही आंसर ए वाला हो जाएगा। अगला देखिए प्रश्न आपका क्या है, आकाशदीप के लेखक हैं, यानी आप बताना है कि आकाशदीप जो है किसके द्वारा लिखा गया है। यहाँ पे दिया है लेखक का नाम अमरकांत के द्वारा लिखा गया है, आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी के द्वारा, जयशंकर प्रसाद जी के द्वारा या निराला जी के द्वारा। तो आकाशदीप आप सभी को याद होगा कि आकाशदीप जो है जयशंकर प्रसाद जी के द्वारा लिखा गया है। इसका सही जवाब क्या होगा, सी वाला ऑप्शन आपका क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा कि आकाशदीप जयशंकर प्रसाद जी के द्वारा लिखा गया है। अगला प्रश्न देखिए आप आठवां नंबर का कि मौला आंचल की रचनाकार है, यानी मौला आंचल के रचनाकार कौन है, ठीक है। यहाँ पे होना चाहिए मैला आंचल, लेकिन यहाँ पे लिखा है मौला आंचल। इसके रचनाकार कौन है, ये किसके द्वारा लिखा गया है फ्रेंड्स, तो मोहन राकेश, फणीश्वरनाथ रेणु या प्रेमचंद्र या इसके अलावा जयशंकर प्रसाद। देखिए यहाँ पे मौला आंचल जो है इसके जो रचनाकार हैं ये है फणीश्वरनाथ रेणु जी हैं। तो इस प्रश्न का सही जवाब बी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा कि मौला आंचल जो है फणीश्वरनाथ रेणु के द्वारा लिखा गया है। अगला प्रश्न देखिए आप नौ नंबर का कि केशव दास काव्यधारा के कवि हैं, यानी कि आपको बताना है कि जो केशव दास जी हैं किस काव्यधारा के कवि हैं। ऑप्शन है रीतिबद्ध, रीतिसिद्ध, रीतिमुक्त या प्रयोगवाद, ठीक है। तो केशव दास जो केशव दास जी जो हैं ये आपके एक रीतिबद्ध धारा के कवि हैं। तो इस प्रश्न का सही जवाब ए वाला ऑप्शन सही हो जाएगा कि केशव दास जी हैं रीतिबद्ध धारा के कवि हैं। दस नंबर का प्रश्न देखिए, ये आपका एक प्रकार का 2025 के लिए वायरल है, ठीक है। तो इस पेपर को आप जरूर, जितने भी पेपर देखिए आपको कराएंगे, सभी सब्जेक्ट के जितने भी वायरल पेपर है सभी पेपर आपको कराने वाले हैं। तो उसका प्रत्येक सब्जेक्ट का एक पतली पतली कॉपी बना लीजिए और सभी जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं तो आप उन सभी क्वेश्चनों को एक जगह लिख लीजिएगा, ठीक है। और उसको बार बार रिवीजन करते रहिएगा। यही प्रश्न आपके बोर्ड के एग्जाम में सेम टू सेम देखने के लिए मिलेगा फ्रेंड्स, ठीक है। यहाँ पे देखिए आपका दसवां नंबर का सवाल है क्या कि रामचंद्रिका के रचनाकार कौन है, यानी रामचंद्रिका के रचनाकार बताना आपको, केशवदास, बिहारी लाल, घनानंद या भूषण। रामचंद्रिका के जो रचनाकार हैं वो हैं आपके केशवदास जी हैं। तो इस प्रश्न का सही जवाब क्या होगा, ए वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला प्रश्न देखिए आप, करुण रस का अस्थायी भाव है। आपको देखिए यहाँ पे दो चीज़ बता देते हैं, एक पूछता है बार बार आपसे करुण रस, ठीक, एक पूछता है हास्य रस। यही दो सिलेबस में भी है, यही दो पूछता भी है। करुण रस का अस्थायी भाव जो होता है आपका शोक होता है। क्या होता है? शोक होता है। जबकि हास्य रस का अस्थायी भाव क्या होता है? हास्य होता है। क्या होता है? हास्य रस का अस्थायी भाव हास्य होता है, ठीक है। तो शोक हो गया, यहाँ पे हास्य कर लीजिए। तो देखिए यहाँ पे पूछा है करुण रस का स्थायी भाव क्या होता है, तो शोक होता है। तो इस प्रश्न का सही जवाब बी वाला ऑप्शन सही है। यही प्रश्न कभी करुण रस पूछ लेता है, कभी हास्य रस पूछ लेता है, यही प्रश्न आपका बार बार रिपीट होता रहता है। तो इन प्रश्नों को आप एक जगह लिख लीजिए। अब देखिए आपका अगला प्रश्न जो बारह नंबर का है, क्या है? सोहत ओढ़े पीत पट श्याम सलोने गात, मनो नीलमणि शैल पर आता प्रयोग प्रकाश। अब इसमें बताना है कि उपर्युक्त पंक्ति में कौन सा अलंकार है। देखिए आपको अलंकार के बारे में बता देते हैं। जिस जो यहाँ पे आपका पद्यांश दिया रहता है या जो वाक्य दिया रहता है, यदि उसमें कहीं पे भी आपको मनो, मनु, जनु, जानो ये शब्द आता है तो वहाँ पे आपको कौन सा अलंकार होता है? उत्प्रेक्षा अलंकार होता है। कौन सा अलंकार होगा वहाँ पे? उत्प्रेक्षा अलंकार होता है। तो यहाँ पे देख लीजिए, चलिए पढ़िए। सोहत ओढ़े पीठ पट श्याम सलोने गात मनो नीलमणि। देखिए यहाँ पे मनो आ गया ना, यहाँ पे बताया था कि मनो, मनु, जनु, जानो आ जाए तो यहाँ पे कौन सा अलंकार होता है? उत्प्रेक्षा अलंकार होता है। तो यहाँ पे कौन सा ऑप्शन सही होगा? सी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। यहाँ पे कौन सा अलंकार है? एक उत्प्रेक्षा अलंकार है। अगला प्रश्न देखिए आप तेरह नंबर का कि रोला छंद में कुल कितने चरण होते हैं? आपको बताना है कि जो रोला होता है, देखिए इसमें दो प्रश्न आपसे बार बार पूछता है। एक तो सोरठा पूछता है, क्या पूछता है आपसे? सोरठा। एक पूछता है रोला। देखिए यहाँ पे यदि आपको दिखाई नहीं स्पष्ट रूप से दे रहा होगा तो यहाँ पे जो बोल रहे हैं उसको सुनिए। देखिए यहाँ पे लिखा गया है सोरठा, यहाँ पे लिखा गया है रोला। इसमें जो चरण होते हैं कुल टोटल चार गो चरण होते हैं। कितने चरण होते हैं? चार चरण होते हैं। चाहे सोरठा हो चाहे रोला हो, उसमें टोटल कितने चरण होते हैं? चार चरण होते हैं। यहाँ पे आपसे रोला से पूछा है तो रोला के कितने चरण होंगे? चार चरण। तो इस प्रश्न का सही जवाब सी वाला ऑप्शन आपका सही हो जाएगा। देखिए पंद्रह चौदह नंबर का सवाल देख लीजिए कि अधिग्रहण शब्द में प्रयुक्त उपसर्ग बताना है। देखिए उपसर्ग का मतलब होता है कोई भी शब्द होता है उसके प्रारंभ में कौन सा शब्द जुड़ा है वही उसका उपसर्ग कहलाता है। देखिए अधिग्रहण है ना, अधिग्रहण, ये क्या है आपका अधिग्रहण। इसका संधि विच्छेद करेंगे तो क्या हो जाएगा? होगा अधिधन ग्रहण होगा। इसका संधि विच्छेद अधिधन ग्रहण। इसके प्रारंभ में क्या जुड़ा है आपका? अधि जुड़ा है। तो जो ये अधि जुड़ा है यही आपका क्या कहलाता है? उपसर्ग कहलाता है। क्या कहलाता है? उपसर्ग। जब भी उपसर्ग पूछेगा तो इस शब्द के प्रारंभ में जो शब्द जुड़ा रहेगा वही उपसर्ग कहलाता है। तो यहाँ पे अधिग्रहण शब्द में प्रयुक्त उपसर्ग कौन सा है? तो अधि होगा। तो इसका सही जवाब बी वाला ऑप्शन क्या हो जाएगा? सही हो जाएगा। ठीक है, अगला प्रश्न देखिए आप पंद्रह नंबर का, प्रत्यय के कितने भेद होते हैं? आपको बताना है कि प्रत्यय के कितने भेद होते हैं, तो इसे याद रखिएगा प्रत्यय के दो भेद होते हैं। तो इसका सही जवाब ए वाला ऑप्शन सही हो जाएगा कि प्रत्यय के कितने भेद हैं, तो दो भेद हैं। अगला देखिए सोलह नंबर का, तिरंगा में कौन सा समास है? अब यहाँ पे बताना है तिरंगा में कौन सा समास है। देखिए आपको दो चीज़ बताते हैं, आपसे बार बार इस चीज़ पूछता है। तिरंगा मतलब होता है कि तीन रंगों का समूह, तिरंगा मतलब होगा तीन रंगों का समूह। आपको पता है कि तिरंगा में तीन रंग होते हैं। जब यहाँ पे आपका पहले संख्या लिखा हो, संख्या आ जाए, ठीक है, तो वहाँ पे हमेशा कौन सा समास होता है? द्विगु समास होता है। कौन सा? द्विगु। तो देखिए यहाँ पे आपसे पूछा है कि कौन सा समास होगा, तो जैसे आपका चौराहा पूछ दे तो चार राहों का समूह, चौराहा पूछ रहा है तो चार राहों का समूह, तो इसमें कौन सा समास होगा? द्विगु समास होगा। तिरंगा या त्रिभुवन पूछ रहा है तो यहाँ पर कौन सा समास होगा? जहाँ पे संख्या पहले आ जाएगा वहाँ पे हमेशा द्विगु समास होता है। तो ऑप्शन पढ़ लीजिए, तो देखिए यहाँ बी वाला ऑप्शन क्या मिल जाएगा? द्विगु समास ये होगा। तो इसका सही जवाब बी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला प्रश्न देखिए यहाँ पे सत्रह नंबर का क्या है कि प्रत्येक शब्द में कौन सा संधि है। आपको संधि बताना है कि प्रत्येक जो शब्द होता है उसमें कौन सी संधि होता है। तो यहाँ पे ध्यान दीजिए, आपका आधा त आ गया प्रत्येक, तो इसका संधि विच्छेद करेंगे तो क्या हो जाएगा? प्रतिधन एक। क्या होगा? प्रतिधन एक। तो यहाँ पे जो प्रतिधन एक होगा तो यहाँ पे हमेशा कौन सी संधि आता है? यण संधि आता है। कौन सा संधि आएगा? यण संधि। तो इसका सही जवाब बी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा कि प्रत्येक शब्द में कौन सी संधि है, तो यण संधि है। तो इसे भी आप लिख लीजिए और याद भी कीजिएगा। देखिए आप अट्ठारह नंबर का सवाल देख लीजिए, खीर का तत्सम रूप है। आपको बताना है खीर का तत्सम, तत्सम मतलब होता है शुद्ध रूप, उसका बताना है। तो खीर का देखिए तत्सम क्या होगा, तो खीर का आप याद रखिएगा क्षीर होता है। क्या होता है? क्षीर। तो देखिए यहाँ पे देखिए ये भी क्षीर लिखा है, ये क्षीर लिखा है, ये क्षीर लिखा है, ये खीर लिखा है। तो इसको ध्यान से पढ़िएगा। इसका क्षीर होता है तो यह क्या हो जाएगा आपका बी वाला ऑप्शन सही होगा। ये वाला छत्री छः वाला होगा, ये छाता छः वाला मत लीजिएगा, गलत हो जाएगा। तो खीर का तत्सम रूप क्या हो जाएगा? क्षीर होगा। इसे भी आप याद रखिएगा। अगला प्रश्न देखिए उन्नीस नंबर का कि नद्य शब्द का वचन और विभक्ति आपको बताना है कि नद्य शब्द का वचन और विभक्ति क्या होगा। देखिए ये आपको याद रखना पड़ेगा कि विभक्ति और लिंग वचन याद रखना पड़ेगा आपको, ठीक है। तो नद्य जो शब्द होता है उसका वचन विभक्ति जो होता है चतुर्थी विभक्ति, और ये क्या होता है, यहाँ पर क्या होता है चतुर्थी विभक्ति होता है और एक वचन होता है। ये क्या होता है चतुर्थी विभक्ति एक वचन। तो यहाँ पे कौन सा सही हो जाएगा, देखिए यहाँ पे देखिए चतुर्थी विभक्ति यहाँ पे दिया, एक वचन यहाँ पे दिया, ये डी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। नद्य शब्द का वचन विभक्ति क्या हो जाएगा, ये होगा चतुर्थी विभक्ति एक वचन हो जाएगा। अगला देखिए बीस नंबर का सवाल हसिष्यथा धातु का वचन एवं पुरुष बताना है। तो यहाँ पे देखिए आपको इसी तरह संस्कृत के भी आपको प्रश्न आते हैं, तो आप ये धातु और वचन और व्यक्ति जरूर याद रखिएगा। तो हसिष्यता धातु का वचन एवं पुरुष क्या होगा? तो हसिष्यता में हसिष्यता में द्विवचन और मध्यम पुरुष है होता है। क्या होता है? द्विवचन मध्यम पुरुष। यहाँ पे देखिए द्विवचन कहाँ पे? द्विवचन यही है, मध्यम पुरुष ये। तो इसका सही जवाब क्या होगा? सी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। तो यहाँ पे आपके 20 बहुविकल्पी जो प्रश्न बताए इन सभी प्रश्नों को लिख लीजिए। अब यहाँ पे देखिए आपका प्रारंभ होता है खंड ब, ठीक है। देखिए ये वर्णात्मक जो प्रश्न आपके पूछे जाएंगे, जहाँ से आपके खंड ब के 50 नंबर के प्रश्न पूछे जाते हैं, ठीक है। तो आपको देखिए आपको जो गद्यांश और पद्यांश होता है उसको ट्रिक से आप कैसे पहचान करेंगे कि कौन से चैप्टर से यह गद्यांश हुआ या पद्यांश लिया गया है। तो आपको इसको स्किप नहीं करना है, आपको बस ट्रिक जो बताएं उसको देखते रहिए, आप आसानी से पाठ का नाम आप पता कर सकते हैं। देखिए 21 नंबर का जो प्रश्न है इसी तरह सेम टू सेम आपको बोर्ड के एग्जाम के लिए पूछा जाएगा और जैसे प्रश्न बताए इन सभी प्रश्नों को आप जरूर तैयार कर लीजिए। और यदि इसका संपूर्ण वीडियो चाह रहा है कि इसका गद्यांश लिख के आपको पूरा कंप्लीट बताए तो आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिए, जिससे हम आपके कमेंट देखेंगे तो ज़रूर इस पर भी आपको लॉन्ग क्वेश्चन वाला भी वीडियो बना देंगे। यहाँ पे आपको ट्रिक बताते हैं कि कैसे आप पाठ का नाम पता करेंगे। देखिए निम्नलिखित गद्यांश पर आधारित तीन प्रश्न के उत्तर देना है। तो पहले ये आपके सामने गद्यांश है, इस गद्यांश को आप क्या करना रहेगा, ध्यान से यहाँ तक पढ़ेंगे। जैसे देखिए यहाँ पे लिखा है मित्रता के लिए यह आवश्यक नहीं है कि दो मित्र एक ही प्रकार का कार्य करते हों, यह एक ही रुचि के हों। इसी प्रकार प्रकृति और आचरण की समानता भी आवश्यक या वांछनीय नहीं है। दो भिन्न प्रकृति के मनुष्यों में बराबर प्रीति और मित्रता रही है। रामधीर और शांत प्रकृति के वे लक्ष्मण उम्र और यदत्त स्वभाव के थे दोनों भाइयों में। इसके आगे लिखा है, देखिए आपको यहाँ से पाठ का नाम पहले पता का, कैसे पता करेंगे आपको बता रहे हैं। देखिए आप जब पढ़ेंगे ना तो उसमें लिखा होगा मित्रता, ये मित्रता से आप पकड़ सकते हैं कि किस पाठ से लिया गया है, तो ये मित्रता नामक पाठ से लिया गया है। यहाँ से आप पकड़ लेंगे पाठ का नाम तुरंत कि किस पाठ से लिया गया है, ये मित्रता नामक पाठ से लिया गया है, ठीक है। यहाँ तक अब गद्यांश को पढ़ लीजिएगा। अब यहाँ देखिए आपसे किस प्रकार के प्रश्न पूछे जाते हैं, तो प्रस्तुत अवतरण का संदर्भ लिखना रहता है। तो देखिए आपको संदर्भ लिखने का तरीका कैसे व्याख्या किया जाता है और ये राम और लक्ष्मण के स्वभाव में क्या अंतर है, कैसे लिखा जाता है, यदि आप कमेंट बॉक्स में लिखेंगे, यदि आपके कमेंट अधिक से अधिक आता है तो हम इस पे आप संपूर्ण वीडियो भी बना देंगे कैसे इसका आंसर लिखा जाता है, ठीक है। यहाँ भी देखिए आपको बस इस तरह बता देते हैं कैसे लिखेंगे। प्रस्तुत अवतरण का संदर्भ लिखना है, संदर्भ देखिए कैसे लिखेंगे। प्रस्तुत गद्यांश हमारी पाठ्य पुस्तक मित्रता नामक पाठ से लिया गया। जैसे पाठ का नाम बताया था कि मित्रता है, तो मित्रता नामक पाठ से लिया गया है। इसके लेखक आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी या जो लेखक होंगे इसके लेखक का नाम आप लिख दीजिएगा, ठीक है।
तो इस तरह आप लिख सकते हैं गद्यांश। रेखांकित अंश की व्याख्या कैसे किया जाता है, राम और लक्ष्मण के स्वभाव में क्या अंतर है, आप सभी को पूरा डिटेल में कमेंट कर दीजिएगा, आपको जरूर बता दिया जाएगा, ठीक है। अब देखिए आपसे अथवा में पूछता है तो आपको गद्यांश वन आ रहा है तो उसका आंसर दीजिएगा, या गद्यांश यहाँ पे देख सकते हैं, अगला आपका गद्यांश क्या है, आप इसको पढ़िएगा। पढ़ने के बाद इससे संबंधित आपको क्या पूछा जाएगा, प्रश्न पूछा जाएगा, तो आप उसका आंसर दे सकते हैं। आपको क्या करना रहेगा, यहाँ से लेके यहाँ तक आपको क्या करना है, पहले इस गद्यांश को पढ़ना है। पढ़ने के बाद प्रस्तुत गद्यांश के शीर्षक यानी पाठ का नाम लिखना है कि किस पाठ से लिया गया है। इसके बाद रेखांकित अंश यानी कि जहाँ पे ये अंडरलाइन किया गया है, इस तरह जहाँ से देखिए यहाँ से किया है यहाँ तक, इसका अपने शब्दों में हिंदी में व्याख्या करना रहेगा। फिर इसके बाद हमारे नैतिक सिद्धांतों में किस चीज़ को प्रमुख स्थान दिया गया है, तो इसका आपको क्या करना रहेगा, आंसर लिखना रहेगा। समझ में आ गया होगा। तो आपको पहले पा-, जो पहला गद्यांश बताए उसका आंसर आ रहा है तो लिखिएगा, अन्यथा आप अथवा में दिया है इसका दोनों में से केवल एक ही प्रश्न का उत्तर आपको देना रहता है। समझ में आ गया होगा। अब चलिए यहाँ पे देखिए बाईसवां नंबर का प्रश्न। अब यहाँ पे जो बाईसवां नंबर का प्रश्न है, यहाँ पे ध्यान देंगे आप, देखिए क्या है, दिए गए पद्यांश पर आधारित तीन प्रश्नों के उत्तर दीजिए। आपको क्या करना है, यहाँ से लेकर यहाँ तक आपको पहले पद्यांश को पढ़ना है कि अतुलनीय जिसके प्रताप का साक्षी है प्रत्यक्ष दिवाकर, घूम घूम कर देख चुका है जिनके निर्मल कीर्ति निशाकर, देख चुके हैं जिनका वैभव ये नभ के अनंतरागढ़, अगणित बार सुन चुका है नभ जिनका विजय घोष रण गर्जन। तो अब देखिए ये आप पढ़ेंगे, इससे संबंधित भी आपसे प्रश्न पूछा जाएगा कि उपयुक्त पद्यांश का संदर्भ आपको लिखना रहता है कि इसका संदर्भ लिखिए, तो संदर्भ लिखना आपको बताएं, उसी तरह लिखना पड़ता है। पाठ का नाम पता होना चाहिए और किसके द्वारा यह पद्यांश लिखा है वह पता होना चाहिए, ठीक है। देखिए अगला प्रश्न उससे संबंधित पूछता है, रेखांकित अंश की व्याख्या करना रहता है, उपयुक्त पंक्ति में कौन सा रस है, आपको रस बताना होता है। इसके अलावा देखिए अथवा में देगा, देखिए दो आपको पद्यांश इस प्रकार से या गद्यांश इस प्रकार से देते हैं कि आप प्रारंभ के एक दो तीन केवल तीन चैप्टर अच्छे से पढ़े हैं तो आपको इन तीनों चैप्टरों में से एक ऐसा आपको मिल जाएगा जो आप बोर्ड के एग्जाम में पढ़ा हुआ मिलेगा। देखिए क्यों मिलेगा, देखिए अथवा में दिया है, यहाँ पे देखिए यहाँ पे पद्यांश दिया है, उधो मोहि ब्रज बिसरन नाही, वृंदावन गोकुल वन उपवन, सघन कुंज की छाई, प्राप्त समय माता जसुमति अरुनंद देखी सुख पावत, माखन रोटी दहियो सजायो अति हित साथ खवावत, गोपी ग्वाल बाल संग खेलत, सब दीन हसत सिरावत सिरात, सूरदास धनी धनी ब्रजवासी जिनसो हित जादू जदू तात। अब यहाँ पे देखिए इससे संबंधित आपसे प्रश्न पूछा गया है। तो देखिए प्रश्न कैसे पूछा गया, इसको जब पढ़ेंगे तो देखिए यहाँ पे मिलेगा आपका सूरदास।
आपको पता है कि जब यहाँ सूरदास है तो किस पाठ से लिया गया है, तो सूर सागर पाठ से लिया गया। आपको पहला पाठ यही होगा या दूसरा पाठ, ये सूर सागर पाठ से लिया गया, ठीक है। तो सूरदास से आप याद रखिएगा, सूर सागर, इसके लेखक कौन हो जाएंगे, सूरदास जी होंगे। देखिए कितना सिंपल है ये। तो इसी तरह दो आपको जो पद्यांश या गद्यांश देगा तो उसको पढ़ने से ही आपको पता चल जाएगा कि उसका लेखक या पाठ का नाम क्या है, ठीक है। ध्यान से पढ़ेंगे तो आपको पता चल जाएगा। देखिए यहाँ पे उपयुक्त पद्यांश का संदर्भ लिखना है। संदर्भ लिखने का तरीका भी बताएं, कैसे लिखेंगे कि प्रस्तुत पद्यांश हमारी पाठ्यपुस्तक सूर सागर नामक पाठ से लिया गया है, जिसके कवि सूरदास जी हैं। बस इतना लिखना रहता है। अब यहाँ पे रेखांकित अंश की व्याख्या करना रहता है। यहाँ से यहाँ तक रेखांकित अंश की व्याख्या कैसे किया जाता है ये आपको आना चाहिए। फिर पूछा उपयुक्त पंक्ति में किस समय का वर्णन किया गया, यह समय आपको बताना रहेगा। इसके बारे में आप जानते रहेंगे तो आप आसानी से बता सकते हैं। देखिए आपका अगला है तेईसवां नंबर का। अब देखिए तेईसवां नंबर का प्रश्न आपके सामने है। दिए गए संस्कृत गद्यांश में से किसी एक का संदर्भ सहित हिंदी में अनुवाद करना रहता है। आपको संस्कृत से संबंधित जो गद्यांश देगा उसका क्या करना रहेगा, संदर्भ लिखना है, साथ में उसका हिंदी में अनुवाद करना रहेगा। अब देखिए इसका कैसे आप करेंगे, ठीक है। देखिए यहाँ पे जो दिया है, दिए गए संस्कृत गद्यांश हो गया ना। देखिए यहाँ पे आप पहला पढ़ेंगे, इयं नगरे विविध धर्मणाम संग स्थली महात्मा बुद्ध तीर्थकम पार्श्वनाथम शंकराचार्य कबीर गोस्वामी तुलसीदास अन्य च बहवः महात्मान अत्रागत्य स्वीयान् विचारान् प्रसारयान्। न केवलं दर्शने साहित्य धर्मे अपि तु कलाक्षेत्रे अपि इयं नगरी विविधान् कलानां शिल्पानां च कृते लोके विश्रुत अत्रत्य कौशे यशा टीका देशे देशे सर्व स्पृहन्ते सर्वत्र स्पृहन्ते। अब देखिए यहाँ पे आप इसका संदर्भ कैसे लिखेंगे। तो देखिए आप जब संस्कृत का थोड़ा भी पढ़े होंगे तो उसमें देखिए महात्मा बुद्ध, तीर्थकम, पार्श्वनाथ, शंकराचार्य, कबीर, गोस्वामी तुलसीदास, इसका जिक्र किस पाठ में किया गया है? तो आप सभी को पता होगा कि वाराणसी नामक एक पाठ है, वाराणसी, ठीक है। वाराणसी से या नगरी से पहचान कर सकते हैं कि वाराणसी नगरी मतलब ये एक नगर का है, वाराणसी है। इससे भी आप पता कर सकते हैं कि वाराणसी नामक पाठ से लिया गया है। इसका संदर्भ लिखना रहेगा संस्कृत में कैसे लिखेंगे, तो आपको संस्कृत में हिंदी में लिखना पड़ेगा। कैसे कि प्रस्तुत गद्यांश, प्रस्तुत संस्कृत गद्यांश हमारी पाठ्यपुस्तक संस्कृत के वाराणसी नामक पाठ से लिया गया है, बस इतना लिखना है आपको। फिर इसका हिंदी में अनुवाद करना है तो इसका हिंदी में अनुवाद करना आपको आना चाहिए, नहीं आ रहा तो कमेंट बॉक्स में लिख दीजिए, हम जरूर आपको बता देंगे। इसके अलावा देखिए इस प्रकार से आपका प्रश्न पूछेगा अथवा में दिया रहेगा, आपको यहाँ से लेके यहाँ तक पढ़ेंगे। पढ़ने के बाद इसका भी क्या करना है, आपको संस्कृत में क्या करेंगे, संदर्भ लिखेंगे और अपने शब्दों में हिंदी में इसका अनुवाद करेंगे। ये आपका संस्कृत से संबंधित जो गद्यांश पूछा जाता है तो इसी प्रकार से आपका गद्यांश आपको बोर्ड के एग्जाम में देखने को मिलेगा।
देखिए चौबीस नंबर का जो क्वेश्चन है कि दिए गए संस्कृत पद्यांश में से किसी एक का संदर्भ सहित हिंदी में आपको क्या करना रहेगा, अनुवाद करना रहेगा, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे जैसे क दिया पहला वाला, किन किस विश्चित गुरुतरम भूमे किस विद्यु उच्चतरम च खात किस विद्य शीघ्रतम वतात किस विद्य बहुतरम तृणात माता गुरुता भूमि खात पितोच्च त्रस्तता मनस्यग्रतम वतात चिंता बहुतरी तृणात। तो देखिए ये आपका दिया है, इसका पता होना चाहिए किस पार्ट से लिया गया है। तो देखिए जब गुरु का माता पिता की बात होता है तो ये आपका जो होता है जीवन सूत्रावली नामक पार्ट से लिया गया होता है, ठीक है। इसका संदर्भ कैसे लिखेंगे, तो लिखना आपको वही है जो बताए हैं कि प्रस्तुत पद्यांश हमारी पाठ्यपुस्तक संस्कृत खंड से संस्कृत खंड के जीवन सूत्रावली नामक पाठ से लिया गया है। फिर इसका हिंदी में आप अनुवाद कर देंगे, आपको ये प्रश्न का उत्तर दे देंगे और आपको पूरा का पूरा नंबर मिलने वाला है। या इसके अलावा उसका आंसर नहीं आएगा तो आपके नीचे अथवा में दिया है, आपका इसका आंसर दे दीजिए या इसका, तो दोनों में से किसी एक का आंसर आप बोर्ड के एग्जाम में दे सकते हैं। देखिए आपके सामने 25 नंबर का जो क्वेश्चन है, अपने पठित खंड काव्य के आधार पर निम्नलिखित प्रश्नों में से किसी एक प्रश्न का उत्तर देना है। देखिए आपके सामने इससे संबंधित खंड काव्य से संबंधित बहुत सारे प्रश्न पूछते हैं, लेकिन सभी प्रश्न को आपको नहीं करना रहता है। इसीलिए आप जितना भी पेपर बता रहे हैं उस पेपर को ध्यान से देख लीजिए कि आपको ये पहले से पता रहे कि कौन से प्रश्न को आपको बोर्ड के एग्जाम में छोड़ना है, कौन से प्रश्न आपको करना है। यहाँ पे देखिए खंड काव्य, यदि आप गाजीपुर के छात्र हैं या इसके अलावा, ठीक है, आप अलग ज़िले के छात्र हैं तो आपको ये पता होना चाहिए कि आपके स्कूल में कौन सा खंड काव्य पढ़ाया जाता है, उसी खंड काव्य का ही आंसर देना रहता है और सभी खंड काव्य को आपको छोड़ देना रहता है। तो यहाँ पे देखिए जैसे क का फर्स्ट है मुक्तिदूत, जो मुक्तिदूत होता है गाजीपुर में, ये मुक्तिदूत पढ़ाया जाता है। मुक्तिदूत खंड काव्य के जो प्रश्न आधारित प्रश्न पूछा जाएगा उसी का आंसर देना होता है। तो यहाँ पे देखिए मुक्तिदूत खंड काव्य के आधार पर नायक महात्मा गांधी का चरित्र चित्र की विशेषता लिखना रहता है, इसका आंसर दीजिएगा या इसका मुक्तिदूत खंड काव्य के चतुर्थ सर्ग की कथा वस्तु लिखिए। तो इन दोनों में से किसी एक प्रश्न का ही आंसर देना रहेगा। यदि आप इसका आंसर दे देंगे तो इसके आगे जितने भी प्रश्न आपको नजर आ रहा है सभी प्रश्न को आपको छोड़ देना है, ठीक है। समझ में आ गया इसमें किस प्रकार से प्रश्न आपको करना है। देखिए ये भी आपके खंड काव्य से संबंधित, इन सब इसको भी छोड़ देंगे, ये भी प्रश्न छोड़ना आपको, ये भी छोड़ना है। इसके अलावा ये प्रश्न, इसके अलावा ये प्रश्न। देखिए आपको सिर्फ एक ही प्रश्न उसमें से करना था और सभी प्रश्न आपको छोड़ना था। इसीलिए जो हिंदी का पेपर हो या कोई भी पेपर हो जो आपको बताया जा रहा है उसको ध्यान से सुना कीजिए और पहले से आप जानते रहिए कि बोर्ड के एग्जाम में आपको करना क्या है। अगला प्रश्न देखिए, दिए गए लेखकों में से किसी एक का जीवन परिचय देते हुए उनकी एक प्रमुख रचना का उल्लेख करना है।
आपको क्या करना है कि यहाँ पे तीन लेखक का नाम दिया है, इन तीनों लेखकों में से किसी एक लेखक का ही जीवन परिचय लिखना है, ठीक है। जैसे आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी हुए, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जी हुए, जयशंकर प्रसाद, इनमें से तीनों में से किसी एक का ही जीवन परिचय आपको लिखना रहेगा, ठीक है। तो आपको समझ में आएगा, तीनों का नहीं लिखना है, आपको केवल एक का लिखना है। ये सभी इंपॉर्टेंट है, जितना यहाँ पे दिया गया है आपके स्टार्टिंग के एक दो तीन, तीन लेखकों का जीवन परिचय याद कर लीजिए बोर्ड के एग्जाम में, उसी में से एक आपको देखने के लिए मिल जाएगा। अब यहाँ पे देखिए आपका ख वाला, दिए गए कवियों में से किसी एक का जीवन परिचय देते हुए उनकी एक प्रमुख रचना का उल्लेख भी करना है। जैसे गोस्वामी तुलसीदास जी, इस इनका जीवन परिचय लिख लीजिए, या इसके अलावा देखिए और बता देते हैं आप, या सुमित्रानंद पंत जी हो गए, या महाकवि, महाकवि सूरदास। तो देखिए आपको सूरदास या इसके अलावा आप जो दो तीन पार्ट, जैसे दो तीन पार्ट दिया होगा गद्यांश का, पद्यांश का, पद्यांश के दो तीन लेखकों कवियों का जीवन परिचय याद कर लीजिए, उसी में से आपको बोर्ड के एग्जाम में जीवन परिचय देखने के लिए मिल जाएगा, ठीक है, समझ में आ गया होगा। अगला देखिए, अपनी पाठ्य पुस्तक में से कंठस्थ कोई एक श्लोक लिखिए जो इस प्रश्न पत्र में ना आया हो। तो आपको क्या करना है कि एक श्लोक याद रख लीजिएगा, और ये श्लोक हर साल बोर्ड के एग्जाम में पूछता है, आपको जो कंठस्थ किए रहेंगे उसी को आपको बोर्ड के एग्जाम में लिखना रहेगा। समझ में आ गया होगा। अगला प्रश्न देखिए किस प्रकार से आपसे पूछता है, निम्नलिखित में से किन्हीं दो प्रश्नों को उत्तर संस्कृत में दीजिए। आपको देखिए संस्कृत से संबंधित चार प्रश्न पूछता है, चार प्रश्न में से केवल दो प्रश्न का ही आंसर आपको बोर्ड के एग्जाम में देना रहेगा। जैसे यहाँ पे देखिए चार प्रश्न हैं, इन चारों प्रश्नों में से जिसका आंसर आपको संस्कृत में आ रहा हो उसी प्रश्न का उत्तर आप संस्कृत में दे दीजिएगा, ठीक है। चारों का आंसर देना नहीं है, केवल दो प्रश्न का ही आंसर देना रहता है। अगला देखिए लास्ट क्वेश्चन हिंदी का उनतीस नंबर का प्रश्न किस प्रकार से आता है कि निम्नलिखित में से किसी एक विषय पर निबंध लिखना है। देखिए आपको इस तरह पाँच छः टॉपिक दे देगा, पाँच छः टॉपिक में से जिस टॉपिक पर आपको निबंध याद होगा उस पर आपको लिखना रहता है, ठीक है। जैसे देखिए भारत में आतंकवाद कारण और निवारण, तो भारत में जो आतंकवाद उसके कारण और निवारण पर निबंध लिख दीजिए। मान लीजिए ये नहीं आ रहा आपको तो जनसंख्या वृद्धि के कारण और लाभ जो होता है उस पर निबंध लिख दीजिए। मान लीजिए ये भी नहीं आ रहा है, बेरोजगारी की समस्या, विज्ञान के चमत्कार, मेरा प्रिय कवि, इन पांचों में से किसी एक पर ही निबंध लिखना रहता है, ठीक है। तो ये हिंदी का संपूर्ण पेपर था जो आपको बताए हैं, ठीक है। इस प्रकार से एकदम सेम टू सेम इसी प्रकार से आपको बोर्ड के एग्जाम में पेपर देखने के लिए मिलेगा। तो जितने भी पेपर कराएंगे आप सभी को, उन सभी पेपरों को आप ध्यान से ज़रूर देखिएगा। आपको हिंदी हो गया, अंग्रेजी हो गया, गणित हो गया, विज्ञान हो गया, सामाजिक विज्ञान या कला हो गया, ये जितने भी विषय आपके कक्षा दस में चलते हैं सभी विषय के सबसे इम्पोर्टेंट जो वायरल पेपर 2025 में आने वाला है उसका एक सीरीज चला रहे हैं, उन सभी पेपरों को आप ज़रूर हल कीजिएगा, ठीक है। तो फ्रेंड्स आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पर नए हैं तो चैनल को साथ में सब्सक्राइब कर लें और अपने दोस्तों के पास अधिक से अधिक वीडियो को शेयर करें।